पुना एक बार स्वागत करते हैं, अभिनन्दन करते हैं, कोटी कोटी बंदन करते हैं, माननी प्रिधार मंत्रीजी का हम सब की तरफ से स्वागत, स्वागत, स्वागत और मैं अब उत्ता प्रदेश के माननी मुख्रमंत्री श्वी योगी आदेतनाथ जी से साधर अनोद करूँगी, कि हम सब की तरफ से माननी प्रिधार मंत्री जी को अंगवस्तन उठाकर, और जिन किसान भाईयों बहनों के लिए आज का ये कारिक्रम आयोजित किया, उसे की एक इसमती किसान भाईयों को उन्हें इसमते चिन के रुप में प्रदान करके, आप सब की बहुत जोड़ बास्तालियों के दिए उनका स्वागत करें, आभी नंधन करें। स्वागत करने के मंच बर उपस्तित है, मैं अन्रोद करूँगी तिकरी काश्री विद्धापीत के श्री रमेश सहनी जी से कि वो आएं अंगवस्त्रम उठाकर, सब किसान भाईयों के तरह से मानने प्रदान मंत्री जी का स्वागत करें, अभी नंधन करें। मानने प्रदान मंत्री जी का हम सब की तरफ से स्वागत करें, अभी नंधन करें। मानने प्रदान मंत्री जी का इस धरा पर, इस पावंध करती पर बहुत बहुत स्वागत और अभी नंधन। स्वागत की ही क्रम में स्वागत उद्वद्री का मैं मानने प्रदान मंत्री जी से साधर स्वागत करें। मानने प्रदान मंत्री का स्वागत करें। भारोग मताची भारोग मताची हरहार महादे विश्व के राजनेताओं में सर्वाधिक लोग प्रिय भारत के एसस्वी प्रधान मंत्री आदर्नी श्रीमान मोदी जी उत्तर प्रदेश की राजपाल शीमती आनंदी बेन पटेल जी उत्तर प्रदेश के लोगपरी मुख्यमंत्री आदर्नी योगी आइच्पनाज जी भारत सरकार के किसी कल्यान मंत्री और मध्य प्रदेश के पांच बार मुख्यमंत्री रहे ऐसे क्या दरनी सिवराज चौहां जी उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री द्वैस शी मान केशो प्रसाद मौरे जी फिपरजेश पाशक जी उत्तर प्रदेश भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्ष और विधान परशत के सम्मानित सदस्य गुपन चौधरी जी उत्तर के सरकार के अधिकारी गंड सभी सम्मानित अंददाता किसान भाईों और मीडिया के सभी मित्रों कि देश की महान जन्ता बाबा विश्वनात और मा गंगा के अशिरवात से काशी के लाल आदरी नेद मोजी को देश में भारत के पुरानमंत्री के रूप में तीसरी बार एक अधिहासिक रूप में उन्हें देश की सेवा करने का अशर मिला है इस सोभाग्य प्राप्थ होने के अशर पर मैं अपनी गोर से पवित्रकाशी के इस जनता जनार्दन की ओर से को देश में भारत के पुरानमंत्री के रूप में तीसरी बार एक अधिहासिक रूप में उन दाता किसान भाईयों की ओर से मैं उनका हार्दिक स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ आधर्णी हमारा ये सोभाग्य है कि प्रधानमंती जी के रूप में हमें एक उसल और सक्षम नेत्रतु प्राप्त हुआ है जिनके पास चुनोतियों को के समाधान की शमता है जिन के लिए प्रतिवजता है आधर्णी प्रधानमंत्री मोदी जी ने पिछले दस वर्सों के भीतर किसानों के कल्यार के लिए अनेक कारिक्रमों का उन्होंने सुभारम किया जिसमें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निदी हमारी मिट्टी की जाच प्रधानमंत्री फसल भीमव योजना प्रधान मंत्री किसान उर्जा सुरक्षा उत्थान महावियान MSP पर डाक्टर स्वामी नाथन समीती की रिपोर्ट को लागू करके देर गुना से दो गुना तक जूनतम समर्थन मुलिकों निरधारित करके किसानों की आयक को बढ़ाये जाने के लिए जिस प्रकार स से ठोश कदम उठाया उस्ले साथ वर्षों में किसी सरकार ने इस तरीके के कदम नहीं उठाये थे इसलिए उत्तर प्रदेश के किसान भाईयों की ओर से मादनी प्रधान मंती जी का बार-बार अभिन्दन करता हूं बार-बार स्वागत करता अं आजनी ने इसी उत्तर-प और उड़रत के लिए साहु कारों के से छुटकारा मिल सके इसके लिए प्रधान मंती जी ने एक ठोस कदम उठा है और जिसके माध्यम से देश के साहे 10 करोड किसानों को अब तक 3,00,000 करोड रुपए से उपर की धंदासी उनको दी जा चुकी है प्रधान मंती जी के प्रयास सत्रहवी किस्त आज प्रधान मंती जी के करकमलों से जारी होनी है मैं किसानों के प्रति प्रधान मंती जी की कितनी प्रति बज़ता है कि अब की बार तीसरी बार जब प्रधान मंती के रूप में आपने प्रधान किया तो सबसे पहले उन्होंने किसानों की चिंता किया और पीएम किसान सम्मान लिदी की 17 किस्त को उन्होंने हस्ता अक्षर करके और ये बताया कि किसानों को हम पुरंग पैसा भेजने वाले हैं आज 17 किस्त आपके हाथ कमलों से जारी होने वाली है जिसके माध्धम से उत्तर प्रदेश के 6 करोड 6,75 किसान भाईयों को 4,343 करोड उनके क्रिशी कारियों के लिए लागत को घटा करके आमदनी के बढ़ाया जाए इस तरी से प्रदान मंति जी ने प्रयास किया है समय कम है इस लिए उसके उपर में बहुत चर्चा आगे नहीं करना चाहता लेकिन प्रदान मंति जी के कारण आज नूंतम समर्थन मुलिडो आपने डेर गुना से दो गुना किया उसे किसानों की आये में बहुत बड़ा इजाफा हुआ है आग की सरकार ने जिस तरीके से दलहन और तिलहन के लिए कीमतों को निरधारित किया और कई फस्टों की तो दो गुना से जादा निरधारित किया है योगिया इतनाजी की सरक जबल इंजन की सरकार ने इस बात का प्रयास किया है कि राजिके भीतर श्रीयन से लेकर के दलहन और तिलहन की खरीदारी हम लोगों ने व्यापक रूप से कराई है और पिछले साल साहे 3,000,000,000,000,000,000 बाजला और 50,000,000,000,000,000,000,000,000,000 विक खरीदारी करके आपने जो अंत आपके योजनाओं का उत्तर प्रेश अनुपालन करके आज अग्रणी भूमिका क्रिशी के छेतर में अग्रणी भूमिका आदा कर रहा है राजिक के भीतर हम लोगों का क्रिशी एक्सपोर्ट भी बहुत तेजी से बढ़ा है हमने पांच जगों पर पैख हाउस लगाए है और अभी कल पहली बार उत्तर प्रेश से यूएस के लिए हमारा मलिहाबाद का आम वहां से गया है और चार में टिक्तन से शुरुआद किया है ये 75 साल के इतिहास में आपके मारदर्शन में पहली बार हुआ है इसी तरीके से एपियों के माजम से किसानों के आम दरीज करते हुए एक बार सभी किसान भाईयों और मैनों से निवेदन करना चाहता हूं कि करतल धनी बजा करके हाथों के दोनों हाथों से तालियां बजाएंगे और हर-हर महादेयों के साथ अधनी पढ़ान मंत्री जी का स्वागत करेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद जैश्रीराम जैभारत जैश्रीराम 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 बेहनों की आज मंज पर विराजबान दुनिया के सरवाधिक लोग प्रिये राजनेता और लगातार तीसरी बार फिर प्रधान मंत्री बन के पहली बार कासी पधारे हैं ऐसे हमारे यसस्वी प्रधार मंत्री आदनी स्रीमान नरेंद्र मोदी जी उत्तर प्रधेश की हमारी राजपाल आदनिया स्रीमतियानन दिवैन पटेल जी उत्तर प्रधेश के करमठ और लोग प्रिये मुख्ध मंत्री आदनी योगी आदित्यनाथ जी उप मुख मंत्री द्वै भाई केशब जी विर्जेश जी आदनी किर्शी मंत्री सूरी प्रताब जी सभी आदनी मंत्री गण आदनी विधायक गण अपूरे देश से जुड़े हुए हमारे सभी मुख मंत्री गण केंद्री मंत्री गण मंत्री गण सांसद गण विधायक गण और यहां उपस्थित मेरे प्रिये बेहनों और भाईयो प्रधान मंत्री जी आज तीसरी बार प्रधान मंत्री बन के पहली बार आये तो मौसम भी बदल रहा है कल तक भयानक गरमी थी आज मौसम थोड़ा सुहाना हो गया है ये इतिहास है इतने बहुमत से तीसरी बाद प्रधान मंतरी बनना जनता ने जो जना देश दिया है वो अपने आप में अदभुत और अभुत पूर्व है मैं देश के सभी किसान भाईयों और बहनों की तरब से माननी प्रधान मंत्री का हिर्दे से स्वागत करता हूँ हिर्दे से अभिनंदन करता हूँ किर्शी भारती अर्ष व्यवस्था की किर्शी भारती अर्ष व्यवस्था की रीड है और किसान उसकी आत्मा है और भारती जन्ता पार्टी का तो मानना है किसानी भगवान है और किसानों की सेवा भगवान की पूजा है और इसी भाव से लगातार पुर्धान मंत्री नरेंदर मोदी जी और भारती जंता पार्टी की सरकार किसानों के कल्यान के काम में लगी है ये किसान और किसान और किसान और खेती के पृती प्रतिवधता है पुर्धान मंत्री जी की हमारी सरकार की कि पहली फाइल अगर पुर्धान मंत्री बनने के बाद कोई साइन की उन्होंने तो किसान सम्मान निधी किसान के खाते में डालने की फाइल साइन और आज पहला कारिकम भी अगर हो रहा है तो खिसानों के बीच ही उराए आज प्रधान मंत्री जी सिंगल किलिक से लगभग सबाः 9 करोड किसानों के खाते में 20,000 करोड रुपया डालेंगे अब तक लगभग 3,26,000 करोड रुपया किसानों के खाते में डाल दिये गए हैं इस रासी के साथ प्रतान मंत्री जी का किसानों की आए जुगनी करने का जो रोड मैप है मुझे कहते हूँ प्रसंजता है एक उत्पादन बढ़ाना सचाई की योजनाओं के माद्धम से नई तक्नीकी का प्रयोक करके कैसे उत्पादन बढ़े इसके लगातार इसका प्रयास जा रही है दूसरे उत्पादन की लागत घटाना किसान भाईव आप जानते होंगे अर्वों रुपे की सबसडी देते हैं खाद पर तब किसान को सस्ता खाद मिलता है दुनिया में खाद कदाम आस्मान पर है लेकिन ये हमारी सरकार है हमारे प्रधानमंति नरेंदर मोदी जी है जो किसान को सस्ता खाद उपलब्ध करवाते हैं किसान क्रेडिट कार्ड जैसी अद्भुती होजना साहुकारों के चंगुल से मुक्त किसान को किया है और छोटे किसान तो प्रधानमंति जो हमारी सम्मान निदी है उससे इखाद और बीच की विवस्था करते हैं तीसरी चीज जिसके बारे में साही जी अभी कह रहे थे योगी जी के नेत्रतों में और सभी प्रदेसों में फसलों के बहतर दाम किसान को मिले इसलिए मिनिमम सपोर्ड प्राइच जो लागत आती है उस पर कम सकम पचास परसेंट लाब दे कर नियूनतम समर्थन मूल ले तै किया जाता है और ये फैसला भी किया किसी ने तो नरेंदर मोदी जी हमारे प्रिये प्रधानमंत्री जी ने किया पहले कि सरकारें के बल बातें करती थी प्राकिंत गाबदा में अगर फसल को नुक्सान हो जाए तो भरपाई के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है किर्शी के विवधी करण का उन्होंने हम सब को अंदर देश दे और उस काम में लगे हैं फूलों की खेती, फलों की खेती सबजियों की खेती, औसदी खेती किर्शी बान की, किर्शी के साथ पसपालन, मधुमक्खी पालन जिससे किसान की आय दुगनी हो जाए और एक चिंता और मैंने वो चड़व देखिए प्रधानमंत्री जी की क्या ये धर्ती किवल हमारे लिए नहीं है आने वाली पीडियों के लिए भी है अनियंत्रित, कीट नासक और खाद के प्योग से ये बंजर अगर हो गई तो आने वाली पीडियों इस धर्ती पर कैसे रहेंगी उसलिए प्राकिर्टिक खेती का भियान उन्होंने चलाये हुआ है मैं उनकी स्टलफ को प्रणाम करता हूँ और किर्शी विभाग उनके नेत्रतों में किसानों के कल्यान में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा हम दिन और रात पर श्रम करेंगे आज किर्शी सखी क्योंकि प्रणामंत्री जिन का है बेहनों को लगपती दीदी बनाएंगे गरीब बेहनों को और कई बेहने एक करोड लगपती दीदी बन चुकी है आज किर्शी सखी के प्रमान पत्मी बित्रित किये जाने है हमारी वो बेहने जिनको ट्रेनिंग दी गई है किसानों को उनके काम में सहयोग करने के लिए एसी 34,000 बेहने अभी ट्रेन्ड है बाकी की और ट्रेनिंग होगी एक तरफ किसान को वो अच्छी खेती करने में सहयोग करेंगी तो दूसरी तरफ उनकी आए भी बढ़ेगी ये सारे प्रयाग किसानों के कल्यान के लिए जारी रहेंगे एक बार फिर में सभी किसानों की और से और लगपती दीदी और बेहनों की और से भी प्रधान Mind практи जी का हिरदे से सवागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ मेरे साथ बोले भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद हरा हरा दुनिया के सबसे लोगप्रिय राजनेता भारत के इससी प्रधान मंत्री और कासी के लोगप्रिय सांसद आदनिया सी नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार लगातार तीसरी बार देश के प्रधान मंत्री पद की सपत लेने के उपरांत आज आदनिया प्रधान मंत्री जी का कासी आगमन हुआ है उनके इस कासी में मा गंगा के सिससी पुत्र का आप सभी कासी वासियों की ओर से कासी के अनदाता किसानों की ओर से मैं हिरदय से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ मंजपर उपस्थीत प्रदेश की मानने राज्यपाल आदनिया स्रीमती आनंदी वेन पटेल जी केंद्रिय किर्शी यों किसान कल्यान यों ग्रामिन विकास मंत्राले के मानने मंत्री शिवराज सिंग चोहां जी भारती जनता पार्टी के प्रदेश की अध्यक्स चौदरी भुपेंद्र सिंग जी प्रदेश सरकार में मंत्री मंडल में मेरे बरिष्टितम सहयोगी गान उपमुख्य मंत्री द्वय सी केशो प्रशाद मोर्या जी सी ब्रजेश पाठक जी प्रदेश के किर्शी मंत्री सी सूर्य प्रताब साही जी प्रदेश मंत्री मंदल के मेरे सभी सयोगी गान आज इस कारेकरम में बर्चली माध्यम से जुड़े हुए देश भर के हमारे सभी माननी है मुख्य मंत्री गान, किर्शी मंत्री गान और उपस्तित कासी के सभी बैन और भाईयो आज कासी के लोग प्रिय सांसत और देश के अंदर लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री पत्का गवरो प्राप्त करने वाले आदनिय नरेंदर मोधी जी का उनी की कासी में आगमन हुआ है बैन और भाईयो देश की आजादी के बाद 62 वर्स के बाद या उसर पहली बार आया है जब देश के किसी राजनेता ने अपने दम पर अपने बल पर अपने कारियों के माध्यम से देश के प्रतेग तबके के जीवन में ब्यापक परिवर्तन करते वे अपनी लोकप्रीता के अधार पर लगातार तीसरी बार विजय प्राप्त करके प्रधान मंत्री पत की सपत ली है इस औसर पर मा गंगा के इस यसस्षी पुत्र का जिनोंने अपने कारियों के माध्यम से भारत को दुनिया के अंदर एक नई पैचान दिलाई है जिनके नित्रत्व में एक नए भारत का दरसनम कर रहे है जिनके नित्रत्व में आज उत्तरब्रदेश देश की एक अगरणी अर्थ विवस्ता की रुप में आगे बढ़ते वे कारे कर रही है आज आदनिय प्रधान मंत्री जी का कासी में आगमन हुआ है इस अवसर पर कासी के अनदाता किसानों की ओर से, कासी वासियों की ओर से, उत्तरप्रदेश वासियों की ओर से, आधने प्रधान मंतरी जी का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ और विनन्दन करता हूँ बेन और भाईयों, हम सब जानते हैं के अनदाता किसान, 2014 में आजादी के बाद, पहली बार, देश की राजनीती के एजेंडे का हिस्सा बना था स्वायल हेल्थ कार्ड से लेकर के, प्रधान मंतरी किसान सम्मान निधी तक, जो अन्यनेक योजनाएं इस दोरान किसानों के जीवन में प्रिवर्तन करके, उनकी आमदनी को कई गुना बढ़ाने की दिसा में जो प्रियास प्रारम हुए, आज उसके पैणाम हम सब को देख लिखने को हरस्तर पर मिल ले हैं, और इस उसर पर जब तीसरी बार प्रधान मंतरी पत की सफ़र आधनिये मोदी जी ने ली, तो उन्होंने सबसे पहला कार्य और सबसे पहले किसी एक फाइल पर हस्ताक्सर किया, तो आथा पुना अनदाता किसानों के लिए समर्पित, और आज देश के करणों किसानों को प्रधान मंतरी मोदी जी के द्वारा, प्रधान मंतरी किसान संबान निधी की इस नई सवगात के साथ इस नए अविहान का सुबारंब होने जा रहा है, मैं इस उसर पर उनके प्रतिहरते से कृतगता ग्यापित करते हुए आभार बेक्त कर करता हूँ, बैन और भायों हम सबने बदलती हुए कासी को देखा है, एक कासी जो आज एक नए कलेवर और नई काया के साथ अपनी आध्यात्मिक और सांस्कृतिक पैचान को बनाए रखते हुए, बैस्विक मंच पर अपनी एक नई पैचान बना रही है, यह नई कासी हम स को पुरी दुनिया को अपनी और आकर सिट कर रही है, इस नई कासी के काया कल्प के लिए पिसले दस वर्स में हजारों करोर रुपिये न केवल लगे हैं, बलकि दुनिया ने कासी को बदलते वे देखा है, इस कासी को नए रूप में बदलते वे देखा है, कासी के बारे मे आम जन की जो सरधा थी जो आस्ता थी उस आस्ता को फुष्ट और मजबूत होते वे देखा है इस अउसर पर इस नए भारत के सिल्पी के रूप में कासी के नए कलेवर और काया कल्प को करने वाले इस गंगा पुत्र का में उनी की कासी में आप सभी अनदाता किसानों की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हों अविनन्दन करता हों और इस अउसर पर प्रदेश कासी और प्रदेश के और देश के जिन अनदाता किसानों को प्रदान मंत्री जी के करकमलों से सौगात प्राप्त होने वाली है उन सभी अनदाता किसानों का भी महरदे से स्वागत करता हूँ उन्हें बदाई देता हूँ आप सब के प्रतिभी सौसर पर आप प्रधान मंत्री जी के स्वागत के लिए यहां पर पस्तित हुए है और हम लोग कल देख रहे थे कि टेम्परेचर एकदम ऐसा था कि इतनी भीशन गर्मी में कैसे होगा लेकिन आज जब प्रकृति और प्रमात्मा का संजोग होता है तो वहाँ अग्वुच्छन हम सब को आज कासी में देखने को प्राप्त हो रहा है कितना स्वावने मोसम कासी का हो चुका है इस स्वावने मोसम में अनदाता किसानों को मिलने वाली स्वागात के लिए आप सब को हिर्दै से बढ़ाई आजने प्रधान मंत्री जी का बहुत बहुत साधुवाद माननी मुख्य मंत्री जी हमारे किसान भाई बहन हमारे देश का सम्मान और मान आज इनकी खुश्यों को ही बढ़ते हुए माननी प्रधान मंत्री जी हमारे किसान भाईयों को प्रधान मंत्री किसान सम्मान दी के इंतरगत सीधे उनके खातों में राशी ट्रांसफर करेंगे मैं उनसे अनुरोध करती हूँ कि मानिनी प्रधान मंत्री जी आप बटन दबा कर इस राशी को हमारे किसान भाईयों बेनों के खादे में सीधे ट्रांसफर करने की महती कृपा करें और क्या है ये प्रधानमंत्री के सांसम्मान निधी योजना आईए देखते इस वीडियो के माध्यम के ये राशी ट्रांसफर हो गई बहुत जोरदार कालियों से हम मानने प्रधानमंत्री जी का एक बार पुना विवादन से किसान पूरी तरह से ससक्त और सक्षम बने इस लक्ष के साथ हम निकले हैं देश के किसानों को हर बो सादन संसादन दिये जाए जिससे वो अपनी आए दोगुनी कर सके ये मुसकान है खुशाली की, देश के मान की, ये मुसकान है किसानों की और इस मुसकान की वज़ा है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी योजना जो अन्यदादाओं की आशाओं की जमीन को पिछले पांच वर्षों से इस तरह सीच रही है कि उनके जीवन में खुशी और आत्म विश्वास की फसल लह लहा रही है माननिय प्रधान मंत्री जी की दूर गामी सोच का नतीजा है प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना लगातार तीसरी बार चुनी गई सरकार का पहला निर्णए किसानों के बारे में है माननिय प्रधान मंत्री द्वारा पीएम किसान योजना की सत्रभी किस्ट की फाईल पर किया गया हस्ताक्षर मेहनतकश अन्दाताओं के प्रती सरकार की प्रतिबधता को दर्शाता है विश्व की सबसे बड़ी डायरेक्ट बेनेफिट ट्रांसफर योजनाओं में से एक प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना में एक पार दर्शी प्रक्रिया के तहट सभी किसान परिवारों को 2,000 रुपे की 3 समान तिष्टों के माध्यम से कुल 6,000 रुपे दिये जाते हैं अब तक 16 किस्तों द्वारा 11 करोड से अधिक पी-म किसान लाभारतियों को 3.04 लाग करोड रुपे से अधिक की धनराशी डायरेक्ली उनके अकाउंट में ट्रांसफर की जा चुकी है इस योजना से किसानों के साथ समगर कृशी का जीन और धार हुआ है देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विजन के तहट इस योजना को किसान केंदरित डिजिटल बुनियादी धांचा में तबदील किया गया है जिसमें बिना किसी विचॉलिये के किसानों को सीधे किष्टों का भुपतान किया जाता है केंदर सरकार के संकल्प को डिजिटल इंडिया से जोडते हुए ये योजना, मोबाईल एप, EKYC प्रक्रिया मोबाईल एप से फेस आथेंटिकेशन और नो यॉर्ट स्टेटस मॉड्यूल की सुविधा प्रदान करती है जिससे किसान इस योजना से जोड़ी कोई भी जानकारी सीधे प्राप्त कर सकते है किसानों के जीवन को और आसान बनाने के लिए AI चैटबॉट किसान E मित्र बहतर कल का एक नया आगाज है किसान E मित्र AI चैटबॉट एक सचे दोस्त की भूमिका निभाते हुए योजना से जोड़ी सारी जानकारी चैनित भाशा में मुहिया कराता है पी एम किसान की सत्रवी किस्त के रूप में आज माननिय प्रधान मंत्री द्वारा 9.2-6 करोड से अधिक पात्र किसानों को 20,000 करोड रुपे की धनराशी सीधे उनके बैंक खातों में ट्रांसफर की जा चुकी है केंदर सरकार की एक और एहम पहल है क्रिशी सकी जो ग्यान और महिला सशक्ती करण का अध्भुद संगम है क्रिशी सकी अभ्यान द्वारा गाउं की महिलाओं को पारंपरिक क्रिशी प्रथाओं से लेकर नवीन तकनीकों के बारे में प्रशिक्षन दिया जाता है जो महिला किसानों को आर्थिक्वा सामाजिक रूप से मस्बूत बनाता है गाव की हर महिला को इस मुहिम से जोवने के लिए माननी प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोडी जी द्वारा 30,000 से अधिक स्वयम सहायता समूहों का क्रिशी सक्रिशी सकी हमारी सहेली जैसी है गाउं गाउं में आती हैं, हमको फेती बारे के बारे हैं वहुत कुछ सिकाती है ऐसे अनूठे प्रयासों से देश का किसान, स्वाभी माही, स्वाव लंबी, सशक्त और आत्म विश्वासी बन रहा है सिर्फ कल ही नहीं हर दिन एक नया आगाज इतना ही नहीं, पूरे देश में क्रिशी सखी के रूप में, कृषी से जुड़े अन्यकारियों को करने के लिए 30,000 से अधिक महिलाओं को कृषी पैरा से कारेकर्टा के रूप में प्रसिशन प्रदान किया गया उन में से पाच क्रिशी सक्यों को पूरता प्रमाड पत्र प्रदान करने का मैं साधर अनुरोध करती हूँ माननी प्रदान मंत्री जी से कि वो इन क्रिशी दीदियों को अपना आशिरवाद प्रदान करने के कृपा करे इनमें पुरे देश में सबसे पहले हमारे बीच सर्गुजा 36 गड़ से आई अनीता मोती जी उनको प्रमाड़ पत्र प्रदान करने का मानने प्रदान मंत्ची जी से अनुरोध ये जिला सर्गुजा 36 गड़ से हमारे बीच में आई है अनीता मोती जी इनके बाद शहडोल मध्य प्रदेश से क्रिशी सखे दीदी ममता सिंग बरगाई दीदी ममता सिंग बरगाई ये शहडोल जिला मध्य प्रदेश से आई है इसके उपरांद इस्टर्न वेस्ट खासी हिल से मिघाले की लहुशा लिंका आई किशी दीदी लभुषा लिकाई मेघाले से हमारे बीच समंच पर आ रही है और इनके बाद आएंगी उत्तर कनाटका से स्री लता राजीव ही ग्रीजी है हमारी किशी सकी दीदी श्री लता राजीव ही ग्रीजी और इनके बाद हमारी अगली क्रिशी सक्षी दीदी है वाराण सी उत्तर प्रदेश से मीरा पाल इन्हें ये पुर्णता प्रमाडपत्र प्रदान कर रहे हैं माने नी प्रदान मंत्री जी और अब इसे के साथ मैं आप सब की बहुत जोरदार तालियों के बेज योग द्रश्टा, योग स्रिष्टा, योग निर्माता माननी प्रदान मंत्री जी से अन्रोद करती हूँ कि आज इस सरसर पर हम सब को अपना अशिर्वाद प्रदान करें हमारा मार्ग प्रशस्त करें माननी प्रदान मंत्री जी नमः पार्वती पताए हारा हारा महादे उत्तर प्रदेश के राजपाल आनन्दिमेन पतेल मुख्य मंत्री स्रिमान योगी आधित्यनाथ केंद्रियम मंत्री मन्नल के मेरे सहयोगी सिवराज्ची चौहान बागिरत जी चोधरी उत्तर प्रदेश के उपमुख्य मंत्री केशोप्रसाद मौर्य ब्रदेश पाठाथ विधान परिशत के सदस्य और भारतिय जनता पार्टी के द्यक्ष त्रिभुपेंद्र चोधरी जी प्रदेश सरकार के अंडे मंत्री गाण जन प्रतिनीदी गाण और विशाल संख्या में आये हुए मेरे किसान भाई बहन काशी के मेरे परिवार जनो चुनाओ जीतने के बाद आज हम पहली बार बनारस आयल है काशी के जनता जनार्दन के हमार प्रनाम बाबा विश्वनात और मा गंगा के आशिरवाद से काशी वासियों के असीम स्ने से मुझे तीसरी बार देश का प्रधान सेवक बनने का सवभाग्यम मिला है काशी के लोगों ने मुझे लगातार तीसरी बार अपना प्रतिनिती चून कर धन्य कर दिया है अब तो मा गंगा ने भी जैसे मुझे गोद ले लिया है मैं यही का हो गया हूँ इतनी गर्मी के बावजोद आप सभी यहां बड़ी संख्या में आशिरवाद देने आए और आपकी यह तपस्या देख करके सूर्य देवता भी थोड़ा ठंड़क बर्षाने लग गया मैं आपका अभारी हूँ मैं आपका रणी हूँ सात्यों भारत में अठारवी लोकसभा के लिए हुआ यह चुनाव भारत के लोगतंत्र की विशालता को भारत के लोगतंत्र के सामर्थ को भारत के लोगतंत्र की व्यापकता को भारत के लोगतंत्र की जड़ों की गहराई को दुनिया के सामने पुरे सामर्थ के साथ प्रस्तुत करता है इस चुनाव में देश के चौसट करोड से जादा लोगों ने मतदान किया है पूरी दुनिया में इस से बड़ा चुनाव कहीं और नहीं होता है जहां इतनी बड़ी संख्या में लोग वोटिंग में हिस्सा लेते हैं अभी मैं जी सेवन की बैटरक में हिस्सा लेने के लिए इटली गया था जी सेवन के सारे देशों के सारे मतदाताओं को मिला दे तो भी भारत के वोटर्स की संख्या उनसे डेड़ गुना जादा है यूरोप के तमाम देशों को जोड़ दें यूरोपियन यूनियन के सारे मतदाताओं को जोड़ दें तो भी भारत के वोटर्स की संख्या उनसे डाई गुना जादा है इस चुनाओं में 31 करोड से जादा महिला उन्हें हिस्सा लिया है यह एक देश में महिला वोटर्स की संख्या के हिसाब से पूरी दुनिया में सबसे जादा है यह संख्या अमेरिका की पूरी आबादी के असपास है भारत के लोगतंत्र की यही खुपसूर्ती यही ताकत पूरी दुनिया को आकर्शिद भी करती है प्रभावित भी करती है मैं बनारस के हर मतदाता का भी लोगतंत्र के इकुपसूर्त को सफल बनाने के लिए आभार व्यक्त करता है यह बनारस के लोगों के लिए भी गर्व की बात है काशी के लोगों ने तो सिर्फ MP नहीं बल्कि तीसरी बार PM भी चुना है इसलिए आप लोगों को तो डेबल बधाई साथियों इस चुनाव में देश के लोगों ने जो जनादेश दिया है वो वाकई अभुत्पुर्वा है इस जनादेश ने एक नया इतिहास रचा है दुनिया के लोगतांत्रिक देशों में ऐसा बहुत कम ही देखा गया है कि कोई चुनी हुई सरकार लगातार तीसरी बार वापसी करे लेकिन इस बार भारत की जनता ने ये भी करके दिखाया है ऐसा भारत में साट साल पहले हुआ था तब से भारत में किसी सरकार ने इस तरह हैट्रिक नहीं लगाई थी आपने ये सवभाग्य हमें दिया अपने सेवक मोधी को दिया भारत जैसे देश में जहां युवा आकांचा इतनी बड़ी है जहां जन्ता के अथा सपने है वहां लोग अगर किसी सरकार को दस साल के काम के बार फिर सेवा का आउसर देते हैं कि ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी विक्तरी है बहुत बड़ा विजय है और बहुत बड़ा विश्वास है आपका ये विश्वास मेरी बहुत बड़ी पूंजी है आपका ये विश्वास मुझे लगातार आपकी सेवा के लिए देश को नई उंचाई पर पहुँचाने के लिए कड़ी महनत करने की प्रेरना देता है मैं दिन रात ऐसे ही महनत करूंगा आपके सपनों को पुरा करने के लिए आपके संकल्पों को पुरा करने के लिए मैं हर प्रेयास करूंगा साथियों मैंने किसान नवजवान नारी शक्ति और गरीब इन्हें विश्षीद भारत का मजबूत स्तंब माना है अपने तीसरे कारकाल की शुरुवाद मैंने इन्ही के ससक्ति करन से की है सरकार बनते ही सबसे पहला फैसला किसान और गरीब परिवारों से जुड़ा फैसला लिया गया है देश भर में गरीब परिवारों के लिए तीन करोड नए घर बनाने हो या फिर पी एम किसान सम्मान निदी को आगे बढाना हो ये फैसले करोडों करोडों लोगों की मदद करेंगे आज का ये कायरकम भी विक्सित भारत के इसी रास्ते को ससक्त करने वाला है आज इस खास कायरकम में काशी के साथ साथ काशी से ही देश के गाओं के लोग जुड़े हैं करोडों किसान हमारे साथ जुड़े हुए है और ये सारे हमारे किसान माताए भाई भैने आज इस कायरकम की शोभा बढ़ा रहे है मैं अपनी काशी से हिंदुस्तान के कौने कौने में गाओं गाओं में आज टेक्नलोजी से जुड़े हुए सभी किसान भाई बहनों का देश के नागरिकों का अभिवादन करता है थोड़ी जेर पहले ही देश भर के करोडों किसानों के बैंक खाते में पी एम किसान सम्मान निदी के बीस हजार करोड रुपिये पहुचे है आज तीन करोड बहनों को लखपती दीदी बनाने की तरब भी बहुत बड़ा कदम उठाया गया है क्रिसी सठी के रूप में बहनों की नई भूमिका उन्हें सम्मान और आई के नए साधन दोनों सुनिश्चित करेंगे मैं अपने सभी किसान परिवारों को माता और बहनों को बहुत बहुत सुपकामनाई देता है साथियों पी एम किसान सम्मान निदी आज दुनिया की सबसे बड़ी डारेक बेनिफिट ट्रांसपर स्कीम बन चुका है अभी तक देश के करोडों किसान परिवारों के बेंग खाते में सवा तीन लाद करोड रुपे जमा हो चुके यहाँ वारानसी जिले के किसानों के खाते में भी साथ सो करोड रुपे जमा हुए है मुझे खुसी है कि पी एम किसान सम्मान निदी में सही लाभारती तक लाभ पहुंचाने के लिए टेक्नोलोजी का बहतर इस्तवाल हुआ है कुछ मैने पहले ही विख्षित भारत संकल्प यात्रा के दोरान भी एक करोड से अधिक किसान इस योजना से जुड़े है सरकार ने पी-एम किसान सम्मान निदी का लाभ पाने के लिए कई नियमों को भी सरल किया है जब सही नियत होती है सेवा की भावना होती है तो ऐसे ही तेजी से किसान हित के जन हित के काम होता है भाई और भेनों 21 सदी के भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थीक ताकत बनाने में पूरी क्रशी व्यवस्ता की बड़ी भूमी का हमें वैस्वीक रुप से सोचना होगा ग्लोबल मार्केट को ध्यान में रखना होगा हमें दलहन और तिलहन में आत्म निर्भर बनना है और क्रशी निर्यात में अग्रणी बनना है अब देखिए बनारस का लंगड़ा आम जौनपूर की मुली गाजीपूर की बिन्नी ऐसे अनेत उत्पाद आज विदेशी मार्केट में पहुंच रहे हैं बन डिस्ट्रीक बन प्रोडर्क और जीला स्तर पर एक्सपॉर्ट हब बनने से एक्सपॉर्ट बढ़ रहा है और उत्पादन भी एक्सपॉर्ट क्वालिटी का होने लगा है अब हमें पैकेज फूर के ग्लोबल मार्केट में देश को नई उचाई पर ले जा रहा है और मेरा तो सपना है कि दुनिया की हर डाइनिंग टेबल पर भारक का कोई न कोई खाज्यान या फूर्ड प्रोड़क होना ही चाहिए इसलिए हमें खेती में भी जीरो इफेक्ट जीरो डिफेक्ट वाले मंत्र को बढ़ावा देना है मोटे अनाज श्री अन्न का उत्पादन हो आउशदिय गुण वाली फसल हो या फिर प्राकृति खेती की तरब बढ़ना हो पी एम किसान सम्रुद्धी केंद्रों के माध्यम से किसानों के लिए एक बड़ा सपोर्ट सिस्टिम विक्षित किया जा रहा है बाई और बेहनों यहां इतनी बड़ी संख्या में हमारी माताए बेहने उपस्तित है माताओ बेहनों के बिना खेती की कलपना भी असंभव है इसलिए अब खेती को नई दिशा देने में भी माताओ बेहनों की भुमिका का विस्तार किया जा रहा है नमो ड्रोन दीदी की तरह ही कुरुशी सखी कारकम ऐसा ही एक प्रयास है हमने आशा कारकरता के रूप में बहनों का काम देखा है हमने बैंक सख्यों के रूप में डिजिटल इंडिया बनाने में बहनों की भुमिका देखी है अब हम कृसी सखी के रूप में खेती को नई ताकत मिलते हुए देखेंगे आज तीस हजार से अधिक सहायता समूओं को कृसी सखी के रूप में प्रमाण पत्र दिये गए है अभी बारा राज्यों में ये योजना शुरू हुई है आने वाले समय में पूरे देश में हजारों समूओं को इससे जोड़ा जाएगा ये अभियान तीन करोल लगपती दीदिया बनाने में भी मदद करेगा भाई और बहनों पिछले दस वर्सों में काशी के किसानों के लिए केंद्र सरकार ने और राज्य सरकार ने पिछले साथ साल से राज्य सरकार को मोका बिला है पूरे समर्पन भाव से काम किया है काशी में बनास देरी संकुल की स्थापना हो किसानों के लिए बना पैरिसेबल कारगो सेंटर हो विबिन्न करशी शिक्षा एमम अनुसंदान केंद्र हो या इंटिग्रेटेड पैक हाउस हो आज इन सब के कारण काशी और पुर्वाइंचल के किसान बहुत मजबूत हुए हैं उनकी कमाई बड़ी है बनास देरी ने तो बनारस और आसपास के किसानों और पशुपालकों का भाग्य बदलने का काम किया है आजे डेरी हर रोज करीब तीन लाख लीटर दू जमा कर रही अकले बनारस के ही 14,000 से ज़्यादा पशुपालक यह हमारे परिवार इस देरी के रजिस्टर हो चुके है अब बनास देरी अगले एक डेट साल में काशी के ही 16,000 और पशुपालकों को अपने साथ जोड़ने जा रही है बनास देरी आने के बाद बनारस के अनेकों दूद उत्पदकों की कमाई में वेई पांच लाख रुपे तक की वृद्धी हुई है हर साल किसानों को बोनस भी दिया जा रहा है पिछले साल भी 100 करोड रुपे से ज़्यादा का बोनस पसूपालकों के बैंक खाते में बेजा गया था बनास देरी अच्छी नसल की गीर और साहिवाल गायों को भी साथियों मनारस में मछली पालकों के आय बढ़ाने के लिए हमारी सरकान लगातार काम कर रही पि-एम मच्य संपदा योजना से सेंक्डों किसानों को लाब हो रहा है उन्हें अब किसान क्रेडिक जान की भी सुविदा मिल रही है यहाँ पांस में चंदोली में करीब सत्तर करोड की लागत से आधुनिक फिश मार्केट का निर्माण भी किया जा रहा है इससे भी बनारस के मचली पालन से जुड़े किसानों को मदद मिलेगी साथियों मुझे खुशी है कि पी एम सुर्यगर मुप्त बिजली योजना को भी बनारस में जबर्दस सफलता मिल रही है यहाँ के करीब करीब 40,000 लोग इस योजना के तहट रजिस्टर हुए है बनारस के 2100 से जादा गरों में सोलर पैनल लग चुका है अभी 3000 से जादा गरों में सोलर पैनल लगाने का काम चल रहा है जो गर पी एम सुर्यगर मुप्त बिजली योजना से जुड़े हैं उनमें से जादातर को डबल फाइदा हुआ है उनका बिजली बिल तो जीरो हो ही गया है दो तीन हजार रुपिये की कमाई भी होने लगी है साथियों बीते दस सालों में मनारत सहर और आसपास के गावों में कनेक्टिविटी का जो काम हुआ है उससे भी बहुत मदद हुई है आज कासी मैं देश के सबसे पहले सीटी रॉप्पे प्रोजेक का काम अपने आखरी पड़ाव तक पहुँच रहा है गाजीपूर आजमिर और जोनपूर के रास्तों को जोडती रिंग रोड विकास का रास्ता बन गई है फुलवरिया और चौका गांड के फ्लाइ ओवर बनने से जाम से जुजने वाले बनारस के आप लोगों को बहुत राहत हुई है कासी बनारस और कैंट रेल्वे स्टेशन अब एक नए रूप में परियटकों और बनारसी लोगों का स्वागत कर रहे हैं बाबतपुर एरपोर्ड का नया रूप नार सिर्फ यातायात बल्कि व्यापार को भी सहुलियत दे रहा है गंगा गाटों पर होता विकात बीएचु में बनती नई स्वास्त सुविदाए शहर के कुडों का नविन रूप और वारानसी में जग़ जग़ विक्षित होती नई व्यवस्ता काशी वास्यों को गवरों की अनुभूती कराती है काशी में स्पोर्ट को लेकर जो काम हो रहा है नए स्टेडियम का जो काम हो रहा है वो भी वाओं के लिए नए मौके बना रहा है साथ्यों हमारी कासी संस्क्रिटी की राध्धानी रही है हमारी कासी ज्यान की राध्धानी रही है हमारी कासी सर्व विद्या की राध्धानी रही है लेकिन इन सब के साथ साथ कासी एक ऐसी नगरी बनी है जिसने सारी दुनिया को ये दिखाया है कि हेरिटेज सीटी भी अर्बन डेवलप्मेंट का नया अध्याय लिख सकती है विकास भी और विरासत भीज का मंत्र कासी में हर तरब दिखाई देता है और इस विकास से तिर्फ कासी का लाब नहीं हो रहा पूरे पुर्वान चलके जो परिवार कासी में अपने कामकाश और जरुरतों के लिए आते हैं उन सभी को भी इन सारे कामों से बहुत मदद मिलती है साथ्यों बाबा विश्वनात की कृपा से कासी के विकास की ये नई गाथा अनवरत चलती रहेगी मैं एक बार फिर देज भर से जुड़े सभी किसानों साथ्यों का सभी किसान भाई बहनों का रदय से अभिवादन करता हूं बधाई देता हूं कासी वास्यों का भी मैं फिर से रदय से आभार व्यक्त करता हूं नमपार्वती पते हर हर बहादेर हर दय की गहराईयों से नवन आभार साधुवाद चाहता हूं कि कोई नेक काम हो जाए मेरी हर सांस देश के नाम हो जाए जो सर उठे तो सामने तिरंगा हो और सर जुके तो देश को प्रणाम हो जाए जिनकी सांस सांस में मा भारती का गौरवगाल ऐसे हमारे आधरनी माननी यशश्वी प्रण मंत्री जी उनका मंच से प्रस्थान सीधा प्रसार अनाप वारा नसी से देख रहे थे प्रण मंत्री नरेंद्र मोदी ने वापर कार करम को संबोधित किया और कौन सी बड़ी बाते रही प्रण मंत्री के समोधन की काशी के लोगों ने तीसरी बार अपना प्रतिनी दी चुनकर धन्य कर दिया है पीम ने ये खास